शिव के मस्तग पर पिंडी पर शिवलिंग पर धतूरा पहली बार चड़ाया गया को फुलेरा दूच का दिन भगवान शंकर शिव के मस्तग पर पिंडी पर शिवलिंग पर धतूरा पहली बार चड़ाया गया को फुलेरा दूच का दिन था इसलिए शिव महापुरान की कथा करती है जिस दिन कोई मोरत नहीं हो कोई काम नहीं हो उस दिन केवल फुले रादूज के दिन आप किसी भी दुकान का वेपार का वेवसाय का जन्म का आदिक का कोई भी मोरत कर लो वो कभी ठप नहीं हो सकता वो बढ़कर ही चलेगा सारी जिन्दगी के काटे निकल जाते है सारी जिन्दगी के काटे समाप्त हो जाते है फुलेरा दूज़ काते हैं दुनिया में सब दिन का दान सब दिन का पुन्य समाप्त हो सकता है और फुलेरा दूज़ का दान पुन्य सतकर्म भजन कीर्तन नामिस्मर्ण समाप्त नहीं होता है चपकर आ जाते हो अचनक गिर जाते हो हापड़ी भराने लगती हो थोड़ा सा चलने पर स्वास फूल जाती हो जादा चड़ने पर उनके लिए विशेश है कि धतूरे की जड़ को धतूरे का जो फल होता है उसकी जड़ महाराज निकाल कर दो कर उसको गिस कर शंकर भगवान पर उसका लेपन कर दीजिए थोड़ी सी जड़ शिवजी पर चड़ा दीजिए फूले रादूच के दिन उस जड़ को पानी चड़ा कर बापिस ले कर जाईए जो मिरगी का मरीज होता है जिसको दमे की इस शिकायद होती है स्वास की होती है चलने में हापड़ी भरा जाती हो फूलेरा दूच के दिन दोपहर के समय पर उसको वो जड़ केवल तीन या चार वर सुगंद में सुगा दी जाती है तो मिरगी की बिमारी समावत हो जाती है और जिसको दमा स्वास कुलता है उसको भी अराम लग जाता है फूलेरा दूच के दिन उसके लिए नित आननद का सुक दे जाती है और विध्यान दे जिसको बहुत भारी बिमारी हो डाक्टर करें कि आपरिशन की जरुवत है आपरिशन कराना पड़ेगा गांट हो गई है यह हो गया है वो हो गया है निवेदान है एक धतुर्या फुले रदूच के दिन भगवान शंकर के शिविलिंग पर समर्पित करें और पाँच बेल पत्र नंदिश्वर भगवान पर अर्थाथ भगवान नंदी पर समर्पित करें जीवन में कितनी बड़ी भी बिमारी होगी वो आगे नहीं बढ़ सकती ऑपरेशन की जिद्वत नहीं पढ़ सकती वो केवल खुले रदूच करो कुछा चुकर नहीं रहा पाइसा आइज जुकर अब हुम NOT. ऐक धतूरा बेल पत्री के नीचे शिवनिंक का निर्माण करकर फुले रहादुरकर दी में भिंगो कर उसको भगवान संकर को समार्पित कर अपनी काम ना करकर उसी हल्दी की एक बिंदी अपने साथ में रुमाल में लगाकर अपने बेपार वेशाई की जगा पर लेकर जाएए करजा धीरे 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 जब चूकेगा जब लच्छमी आएगी तो लच्छमी की व्रदीवी वो करता है यह फुलेरा दूच के उपार जिस दिन मा जगजन्नी जगदंबा अंबा स्वयम भगवान शंकर को मोन होकर देखकर लापित होती है नईनों से नीर बैता शिव को हुआ क्या धतूरा होता है विशेला कैसा होता है विशेला बहुत विश होता है धतूरे के अंतर पर समर्पित किया जाता है जैसे पारवती जी को लगा जब कोई साथ नहीं दे रहा पारवती जी को लगा जब कहीं से सुक अनुभाव नहीं हो रहा आनंद का नुभाव नहीं हो रहा पारवती जी ले गई धतूरा पारवती महिया ले गई उस बिल पत्तर को शिव को और प्र जिलियों का क्रम हो जाता है उनके लिए भी माराज धतूरे का पानी धतूरा एक लोटे में डाल दो पानी दग दो उसमें उसके अंदर थोड़ा सा चंदन डालकर वो पानी शिवजी को समर्पित कर दो वही पानी को ले कर जाईए और कुछ देर तक शरीन में लगाकर बेट जाई है माराज वो किवल फुलेरा दूच का है माराज उसको शरीर में लगाकर थोड़ी देर बेट जाईए 15-20 मिनित तक शरीर की अंतरगत कोई वस्त्र ना हो उस वस्त्र को उतार कर उसको लगाकर बेट जाओं धाई से तीन महीने में दाद खाज केसी भी चर्म रोग हो होगा वो धीरे-धीरे समाप्ति की ओर हो जाएगा माराज फुलेरा दूच का माता है कि शास्त्र कहता है भले इसको छुपा कर रखा गया हो इसकी महत्वता जो दुकान जो वेपार जो वेवसाय और पहले वी आपको कहा मान लो आप शिवराक्तरी के दिन रात को भगवान संकर को धतूरा चड़ाते हो वेपार वेवसाय के लिए और वो धतूरा आप शिवराक्तरी के दिन सुबा चार वजे से पहले नहीं बान सकते तो उस धतूरे को फुलेरा दूच के दिन लाल वस्तर में बांध कर अपने वेपार वाली जगा पर बांध दो जीवन में कभी बेपार नीचे नहीं जाएगा बड़ता ही चला जाएगा